हर्दोई के सामुदाइक स्वास्ते केंदर कच्छोना के न्यू पीएस सी गोरी खालसा में मुख्य मंत्री जन आरुग्य मेले की निरिक्षन में पहुँचे परदेश के स्वास्ते मंत्री जै परताप सिंग ने कहा कि करोना से डर्ने की आवशक्ता नहीं है उन्होंने कहा की करोना विमारी से बचाव ही बरदान हैं उन्होंने कहा कि मास्क लगाने की भी आवशक्ता नहीं है बस बचाओ रखे डरने की कोई जुरूत नहीं है प्रस्तावित कारे करम के तहक निरिक्षन में पहुंचे मंत्री जै परताप सिंग ने मुख्य मंत्री जन आरोग्य मेले का रीबन काट कर उदगाटन किया उन्होंने कहा कि करोना विमारी के डड़ने की कोई अवशक्ता नहीं है आज देश भर में सभी के मोबाइलों पर मैसेस आ रहे हैं उन्ही को ध्यान में रखते हुے चिर्क बचाव की अवशक्ता है और यही बचाव वरदान साबित होगा उन्होंने कहा कि देश में 84 केस हैं जिन मेंसे 2 की मोथ है वह भी ज्यादा उम्र की थी उन्होंने कहा कि बीमारी से मरने की संख्या की पॉइंट 2 परतीशत है कहा कि भारत लड़ने के लिए पूरी तरीके से तैयार है उन्होंने यह भी कहा कि यूपी में 13 केस हैं जबकि यू स्कैनिंग की जा रही है और बाहर से आने वालों का वीजा भी फिलहाल रोक दिया किया है उन्हें ने कहा कि मास्क लगाने की अवशक्ता नहीं है बस बचाव रखे और डढ़ने की अवशक्ता नहीं है समाजवाधी पार्टी के द्वारा 22 अप्रेल को 22 मुद्दों को लेकर परदेश भर में सरकार के विरोध में किये गई परदर्शन को लेकर मंत्री ने कहा कि समाजवाधी पार्टी सत्ता में थी और आज विपक्षी मुखे विपक्षी दल है और ऐसे में सरकार का विरोध करना उनका दाईत्व है वह सरकार का विरोध करेंगे लेकिन जनता सब जानती है और आने वाले समय में जनता देखेगी मध्य परदेश में भाजबा की सरकार बनेगी इसको लेकर उन्हों कहा कि आज 22 विधायक जोतिर अधित्य सिंध्या के पक्ष में इस्तिफा दे रही हैं तो परिवर्तन तो हो जाएगा मंत्री ने जॉइनिंग करने के बाद अनुपस्थित चल रहे डॉक्टर को लेकर कहा कि पूरे परदेश में लगबग 700 डॉक्टर ऐसे हैं जो जॉइन करन सब्सक्राइब की परिकिर्या पूरी कर दी जाएगी हर दोई से समधाता शाहिद अली की रिपार्ट एक तो यह मैं बताना चाहूंगा आप लोग के माधियन से कि इसमें करोना वाई से डरने की कोई आवशिक्ता नहीं है जो हमारे मोबाइल पर संदेश आ रहा है पिछले हफ्ता दस दिन से और देश के हर नागरिक के मोबाइल पर आ रहा है यदि हम उसी को फ़रा सा ध्यान दे कोई खासी जुखाम वाला है उससे एक मीटर की दूरी बना रखे लोगों को समझाए कि अपने मूँ पर कुछ रुमाल रखे तब खासे और समय समय पर अपना हाथ है तो यह बचाओ हमारे लिए बहुत बड़ी बहुत बड़ा वर्दान हो जाएगा बाहर से आयवा कोरणा वराइस अभी लगबग चवरासी ऐसे केसे पूरे देश में जिससे लोग पॉजिटिव पाए गये हैं दो लोग की मिर्टिव हुई है और एक का जो 75 साल की उपर टू परसंटी है पूरे विश्ट में भारत ने अपने बहुत सारे तैयारी कर ली है उत्तर प्रेश में भी हमारे तेरा केसे हैं उनकी पूरी तैयारी हो गई है आठ सो बारा सो चौदा सो कुछ इस तरह के बेड्स हम लोंने तयार कि आइसोलेशन में मेडिकल कॉलेज और जिल अस्पितालों में मिलके और हर एक केस को हम लोग फूरा अच्छी तरह से देख रहे हैं भारत और नेपाल की सीमा पर हमारे थर्मल स्कानल लग चुके है इस एरपोर्ट्स पर सर्मल स्कानल रुके ज़िए हैं बड़े मात्रा में स्ट्रीनिंग होई रहा है और कें सरक हम वहलों से थोड़ा सा दूर रहे और हाथ बरावर्ट होते रहे कहीं अगर जाते बहुत जादे इसमें परिशान होने की बात नहीं है बहुत डरने की बात नहीं है बाकी भारत बड़ा देश है परमपारिक पर तरह के अर्युवेड एक दवाई आज से नहीं सेक्ड़ों सालों से चले आ रही है और लोग उसका आज भी हो सकता प्रैक्टिस करें उस पर कोई ऐसा प्रतिपर नहीं है कोई फरजी अगर कर रहा है एक तो होता है कि मानिता होती है कि हमने तावी लगा दि मेडिकल शॉप कर रहा है उस पर तो हम लोग अभी प्रशासन से मुक्वंति के आदेश पर हर एक मेडिकल शॉप को हम लोग चेक भी कर रहे है रिटेन वाले और उनके कागज भी देखा जा रहा जहां इस तरह का पकड़ा जा रहा तो उनके खिराब कारोई भी सर समाजव पार्टी हमारे यहां के पहले सत्ता में भी रह चुके आज के जिन मुकि विपकशी दल भी है तो अपना धरना प्रशन करना तो उनका काम ही है उनका वीरूर करना काम है सरकार का बीन करना काम है जनता इसका फैसला देखेगी 2022 की दौना थाना किसको हर दोई में डाक्टरों के देखे पूरे प्रदेश में लगबग छे सो साथ सो ऐसे डॉक्टर है जिनका बहुत दिन से कुछ पता रहता नहीं है लोगों ने अपने जगे पर जॉइन करने के बाद वो छोड़के चले गए या अपना खुदी पढ़ाई कर रहे हैं या अपन क्या लगता है मद्धे परदेश में कया विजभी की सरकार मन जाएगी कमलनात की जाएगी अब यह तो राजनितिक परशने आप ने क्या मद्धे परेश में वहां की परसितिया calor n शुर्ठिया के नेटर्ट में रहे तो भही परिवर्तन के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल